कि इस इस इतिहासिक बिल पर इस इतिहासिक बिल पर मुझे बोलने का बहुका दिया मानने अध्यक जी मैं अधिरंजन जी को इतना पुतना चाहता हूं क्या महिलाओं की चिंता सिर्फ महिलाओं करेगी पूरुस नहीं कर सकते हैं कि इस प्रकार के समाज की आप रचना चाहते हैं महिलाओं की चिंता महिलाओं का ही महिलाओं से आगे बढ़कर भाईयों ने सोचना चाहिए यही इस देश की परंपरा है महिलाओं के बारे में सोचने का अधिकार सभी को है तो हमारे साथी सांसत निशिकान जी खड़े हुए है इसमें उनको क्या अपत्ती है उनको खड़ा होने नहीं मिला पहले इसलिए ठोड़ा जैलस हो रहे हैं निशिकान जी मानी अध्यक जी मानी अध्यक जी कॉंग्रेस या उसके समर्थक दल किस तरह से लोककंत्र का गलाद होटते हैं वो मैं गुदारा नहीं मैं गाउं में पैदा हुआ मेरे माँ पिता जी आज भी गाउं में रहते आज जब मैं पार्लेमेंट के लिए चल रहा तो मेरी माँ आज एमस देवघर में भरती है सर उसने मुझे फोन किया कि बेटा यदि पार्टी तुमको मौका देती है तो आज इस बिल के बारे में जरूर बोले और इसलिए कहा उसमें कि जो महिला है सर आज यदि सारे पुरुस यहां मौजूद है उसका कारण महिला है यदि महिला नहीं होती तो पुरुस का कोई existence नहीं होता और आज चुकि कॉंग्रेस की गलतफामी है गलती है सर और ये जितने अपोजिशन के लोग हैं वो इतने वर्सों तक इस बिल को लेकर नहीं आए हमारे मानने प्रधान मंत्री जी ने ये नैतिक साहस दिखाया हमारी लेकिन क्या हुआ इस देश में महिलाएं इसकूल एजुकेशन के लिए परिशान थी जब तक माननी अटल व्यारी बाजपी जी की सरकार नहीं आई सर्व सिक्षा अभ्यान इस देश में नहीं आया महिलाओं का जो है शिक्षा का लेवल नहीं बढ़ पाया से महिलाएं यदि बच्चियां स्कूल जाती थी तो उनको जो है खाना बना कर जाना पड़ता था सर्व और इसको जब हमारे प्रधान मंत्री जी ने देखा तो मिड़े मिल स्कीम जब तक की सरकारी स्कूलों में लागू नहीं हुआ तब तक महिलाओं की संख्या बच्चियो सारे स्कूलों में सोचाले बनाकर महिलाएं कैसे अच्छा से पढ़ेंगी बत्या कैसे आगे बढ़ेंगी उसी का ये उधारन है और उससे आगे बढ़कर आज जो कल से लेकर परसों से लेकर मानने प्रधान मंत्री जी लगातार बोल रहे हैं कि सही समय है यही समय और इसी स में पर आज ये एतिहासिक सेशन बुलाकर मानने प्रधान मंत्री जी ने महिलाओं को जो सम्मान देने का काम किया उसके लिए हम भारती जन्ता पार्टी के कारीकरता गौरबान भी थें और हम उनका जो है आदर और रमन करते हैं कि उन्होंने महिलाओं को आरक्षन देने का फ देश इस संविधान से चलता है और इसका आर्टिकल एटी टू मनिस्तिवारी जी यहां बेटे हुए कल से लगातार वो संविधान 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 की बात कर रहे हैं अभी स्वोनिया जी ने भी बोलते हुए बाते कहीं कि अभी क्यूं नहीं लागू कर दिया कब से लागू कर देंगे, यह देश संभिधान से चलता है, मैं आर्टिकल 243D और टू आर्टिकल 243T जिसके लिए कि उन्होंने बड़ा आपने आपको गौरवानवित महसूस किया, कि हमने पंचायत में जो है महला रिजर्विशन लागू किया, बड़ा अच्छा किया, लेकिन यह आर्टिकल में 243D और 243T हमने तो नहीं दिया, आप दोनों को पढ़ लीजिए, 243D और टी क्या, पंचायत में किस तरह से रिजर्विशन होगा, और मिनिस्फल कॉर्परेशन में किस तरह से रिजर्विशन होगा, आपने उसके लिए कभी OBC की बात तो नहीं किया यदि इस आर्टिकल में, यदि आपने डाला होता OBC की बात, तो आप जब करिए बहुत अच्छा, इतने वर्सों से आपको नहीं दिखाई दिया, उसी तरह से 1947 से लेकर उन्चास तक ये पूरा समिधान सभा चलता रहा, परसों से यही भासन सुन रहे हैं सर, इस Constituent Assembly से ल आप परसद में सिरूल कास और सिरूल ट्राइब को रिजर्वेशन नहीं है, आप कौन सी नहीं बात के बल पॉलिटिकल एंगल के लिए आते हैं, आपने जब नहीं किया, जब तक आज तक जो है भारत के समविधान में ये कहा गया, कि राजिसवा में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा, विधान परसद में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा, और जब मानिये प्रधान मंत्री जी और भारती जन्ता पार्टी इस बिल को लाती है तो आप पते हैं, राजिसवा में रिजर्वेशन नहीं है, विधान परसद में रिजर्वेशन नहीं है, आप पंचाय सभी चीज़ों को हमने फ्रीज कर दिया है आप उसके ऊपर जो है काते हैं कि 2024 से लागू कर दीजिए तुरत सुप्रीम कोट में जाएगा और सुप्रीम कोट में तुरत लो इस्टक डाउन हो जाएगा क्या आप चाहते हैं कि महिला को रिजर्वेशन नहीं दे और जिस तरह स कि आप केवल राज़नीति के माध्यम से इस महिला रिजर्वेशन को लॉलीपाप बनाते रहे घुमाते रहे वही भारती जन्ता पार्टी करे हमारे प्रधान मंत्री जी हैं जो कहते हैं कि जिसकी मैं सुर्वात करता हूं उसका अंत भी करता हूं यदि यह महिला रिजर्व बोलने वाले हैं सर वो स्पीकर दो हजार चब्विस में यह आठ आठिकल आठीकल अटीटू पढ़िए संबिधान को जो पढ़िए जो संबिधान में लिका हुआ है कि सेंसस होगा सेंसस के बाद डिलिमिटेशन होगा और डिलिमिटेशन के बाद जो है हम उसको लागू कर करेंगे और यह अर्टिकल एक्टीटू का रहा है यह एक्टीटू का रहा है सर सर पूरे पूरे देश दुनिया में कोरोना के कारण लोग मरे मानने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड़ लोग बच गए इस पारलेमेंट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समस्या हुई सर लोग सभा राज्जी सभा लोबी सभी जगा सांसक बैटकर कानू पास करते रहे भाई मरता था तो भाई का लाज जलाने के लिए कोई नहीं जाता था पिता मरते थे तो पिता का लाज जलाने के लिए बेटा नहीं जाता था उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद आपका तो आपने क्यों नहीं कराया आपने क्यों नहीं कराया कित स्कति में था सर मानिय प्रधान मंत्री जी 140 क्रोन लोगों को बचा के लाए हैं और सेंसस जो संबेदानिक चीज है उसको जब हम लागू करेंगे यह लागू होगा आज आप का रहें क्यों ने लागू किये देश में फिर से यह गलत तरह का माहौल पैदा करने की कोशिस करने सर 2020 और 21 के माहौल के बात करोना के बाद कैसे सेंसस लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मारि गृप great हमेसे करते हैं कि मैं कोई गहर संब्रदानिक काम नहीं करूगा कोई असमभःदानिक पार लिए सेंसस होना है तो उसका भी गोसित होगा, सेंसस होगा, डिलिमिटेशन होगा और महिलाओं को रिजर्वेशन में लगाई, यही तो इस बिल में है, 334 से जिसके बारे में कीमादी कानुन मंत्री जी कह रहते है सर, लेकिन क्या समस्या है कि ये अपने जो 26 पार्टियों का एक जो घमंडिया गठबंदन मन आया है सर, इंडी एलाइंस, इंडी एलाइंस, उसके सारे नेताओं का मैं हासन पढ़ रहा था, आज सोनिया जी जब बोल रही थी, तो मुझे लग रहा था कि वो राजमीती से उपर उठकर बोलेंगे, तो कि वो अपोजिशन की आवाज नी, मैं उटा सम्मान करता हूं सर इस महिला रिजर्वेशन के लिए, जिन महिलाओं ने पार्लेमेंट के अंदर और पार्लेमेंट के बाहर सबसे ज़्यादा वो आवाज उठाई, वो बेंगॉल की गीता मुखरजी थी, और भारते जनता पार्टी की सुस्मा सुरास थी, ये दोनों